Great welcome to everyone, this side Sumit Sharma and आज हम लोग एक नया क्वेश्चन लेके आए हैं जो कि lucknow university 2008, 9 एंड 13 के पेपर में आ चुका है। एंड ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Why? Because limit n goes to infinity for ये हमें क्वेश्चन इवेल्युएट, मतलब इस लिमिट को हमें इवेल्युएट करना है। एंड ये limit of sum का भी क्वेश्चन इसे हम बोल सकते हैं एंड uh, नहीं भी बोल सकते हैं, ओके, क्योंकि यहाँ पे Integration नहीं है। ओके, uh, फिर भी हमें यहाँ पे इवेलुएट करना है तो देखना है यहाँ पे हमें सीरीज़ बनेगी, सीरीज़ का थोड़ा बहुत ज्ञान होना चाहिए आपके पास। ओके, सो सीरीज़ का अगर आपके पास ज्ञान नहीं है तो आप यूट्यूब पे, सॉरी गूगल पे डालिए ऑल द इंपॉर्टेंट सीरीज़, या मैंने बहुत सारे वीडियोज़ भी बना रखे हैं सीरीज़ पे कि कौन कौन सीरीज़ इंपॉर्टेंट है, आप जाइए प्लेलिस्ट में चेक कीजिए, आपको वीडियो ज़रूर मिल जाएंगे। Okay, so thank you for watching this video first of all, and don't forget to subscribe to our channel if you are new here. So ये क्वेश्चन जो हमारे पास है one plus one by n, one plus two by n, one plus three by n and so on, one plus n by n. Okay, whole power कितनी है, वन बाई एन पावर है। ओके, सो हम लोग इसे सॉल्व करेंगे। Denote the limit of the product by a, then मतलब कि हाँ हम इस पूरी चीज़ को ए मान लेते हैं। ओके, सो हमने ए मान लिया है एंड ए मानने के बाद हम यहाँ पे लगाएंगे लॉग, दोनों साइड लॉग लगाएंगे, log a is equal to log of, ये पूरी चीज़ अंदर आ जाएगी लॉग के अंदर। ओके, सो इस लिमिट को हम लोग बाहर निकाल लेंगे। ओके, सो देखिए limit n goes to infinity, ये बाहर आ गई यहाँ पे, ठीक। नाउ तो हमें दिख रहा है limit n goes to infinity and एक चीज़ जो आप शायद देख पा रहे होंगे कि ये लॉग हमने इसलिए लगाया है क्योंकि यहाँ पे वन बाई एन पावर है, तो पावर आगे आ जाएगी वन बाई एन, इसीलिए हमने लॉग लगाया है यहाँ पे शायद। ओके, सो ये इस तरीके से हम लोग याद रखने के तरकीबें हैं ये, ठीक है। तो आप इस तरीके से याद रख सकते हैं क्यों हमें लॉग लगाना है ताकि ये वन बाई एन पावर आगे आ जाए, ये हमारा काम बिगाड़ रही है। एंड now log लगाएंगे तो अंदर देखिए सब मल्टीप्लाई हो रहा था, तो हमें पता है log a into log b into log c, ये एक हमारा फॉर्मूला भी होता है, log a plus log b plus log c and so on, log जितना भी लॉग हो। ओके, तो सारे लॉग लॉग को जोड़ देंगे and now log of summation, ये सारे लॉग को जोड़ तो सकते नहीं, मतलब अब एक एक करके जोड़ेंगे नहीं कि ये लॉग ये लॉग ये लॉग, तो हम लोग क्या किए हैं समेशन का सिंबल का इस्तेमाल किए हैं, समेशन सिंबल का इस्तेमाल यूज़ किए हमने। And r equal to one से एन तक इस सिंबल को ध्यान से देखिए, and log of one plus r by n, r by n, r by n हमने क्यों लिखा है, क्योंकि देखिए ये आर अपॉन एन में आर को देखिए आप, आर ही वेरी कर रहा है, यानी आर यहाँ पे देखिए वन है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे थ्री होगा, फोर होगा, फाइव होगा, अप टू एन हो जाएगा। Okay, so r equal to n हो जाएगा, तो फिर मामला सेट हो जाएगा। क्या मामला सेट हो जाएगा आगे देखते हैं। Log of one plus r by n, ये आपको दिख रहा है। Okay, so r by n को हम लोग क्या रख देंगे, एक्स। यही खेल यहाँ पे शुरू होता है। ओके, यही खेल है, आर बाई एन को हम लोग एक्स रखना है एंड वन बाई एन को डी एक्स रखना है। ओके, यहाँ से हमारा Integration बनेगा।
सो, आगे देखते हैं r by n equals to x रखा हमने and one by n equals to d x रखा। So r equal to one अगर यहाँ पे डालेंगे हम लोग तो x n equals to infinity पे एक्स इक्वल टू जीरो हो जाएगा, ठीक है। आप लोग यहाँ पे डाल देखिए, और आर इक्वल टू अगर यहाँ पे एन डाल देंगे तो n by n cancel one आ जाएगा, तो एक्स इक्वल टू वन यहाँ पे हो जाएगा। ओके, सो लिमिट हमारी हो गई ज़ीरो से वन तक, इस बात को ध्यान रखिए, नोट कीजिए इन चीज़ों को। एंड uh, हमारा लॉग वन प्लस एक्स, ठीक, एक्स को हमने आर बाई एन माना था तो हमारा one plus x d x and now इसको Integration जब करेंगे तो हमारे पास थोड़ा इसको जब सब्सटीट्यूशन करेंगे <clears throat> sorry one by n is equals to sorry one plus x जो है इसको हम लोग वाई मान लेंगे और इस हिसाब से अगर सब्सटीट्यूशन करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, कुछ ऐसा आंसर निकल के आएगा two log two minus one. Okay, यहाँ पे आप वन प्लस एक्स को अगर हम वाई मान लें और सब्सटीट्यूशन का यूज़ करें, लिमिट वन से टू हो जाएगी। कैसे हो जाएगी, डेफिनेट Integration आपने बहुत अच्छे से पढ़ सक पढ़ रखा है क्लास इलेवन ट्वेल्थ में, एंड इसका Integration जो वैल्यू आएगी वो ये आएगी, okay, two log two minus one. अब इस वन को हमने लिखा है लॉग ई। ओके, एक बात ध्यान रखिए, जब Integration हम लोग आ, करते हैं और उसमें लॉग कहीं आता है, Integration या Differentiation में अगर लॉग आता है तो उसकी बेस जो होती है बाई डिफ़ॉल्ट ई हो जाती है। ओके, इसीलिए हमने यहाँ पे वन की value log e base e लिख दिया है। ओके, बेस ई यहाँ पे मैंने लिखा नहीं है, ये बाई डिफ़ॉल्ट होती है। ओके, एंड नाउ एक चीज़ यहाँ पे आप दिख रही होगी, टू पीछे जाएगा, टू की पावर में आ जाएगा तो फोर हो जाएगा ये, तो देखिए log four minus log e ये हो गया। And now log a minus log b क्या होता है, लॉग ए अपॉन बी, तो हमने लिख दिया। एंड इधर भी लॉग इधर भी लॉग, दोनों साइड से लॉग कैंसिल, कैंसिल होते हुए दिखाना नहीं है आपको, ठीक है, वो अपने आप गायब हो जाएगा। एंड इस, इस वजह से a is equals to four upon e आ जाएगा आंसर हमारा। ओके, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। And a equals to four upon e and चार ऑप्शन जो दिए होंगे उसमें दिया होगा four upon e square, four upon e and four e and कुछ इस तरीके के मिलते जुलते ऑप्शन दिए होंगे, जिस वजह से बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो focus on the process, process focus कीजिए, मेथड फोकस कीजिए, आंसर पे नहीं। अगर आपका प्रोसेस एकदम सही होगा, आपके फंडामेंटल्स, आपके बेसिक्स क्लियर हैं, तो आपको पक्का इस क्वेश्चन का आंसर बहुत ही अच्छी तरीके से और बहुत ही ईजी तरीके से आप निकाल ले जाएंगे। So thank you so much for watching this video. Make sure you like the video and hit the subscribe button.